स्वागत है आप सभी का gs Magnet के इस यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे। तो साथियों, Bihar Police परीक्षा को टारगेट करते हुए हम लोग लगातार प्रैक्टिस सेट के माध्यम से Bihar Police परीक्षा पर आधारित संभावित परीक्षा में पूछे जाने वाले प्रश्नों को लगातार हम लोग सॉल्व कर रहे हैं। और आज के इस सेशन के माध्यम से हम लोग कंप्लीट 100 प्रश्न को सॉल्व करेंगे इस प्रैक्टिस सेट के माध्यम से, जो आपके Bihar Police परीक्षा के सिलेबस पे आधारित प्रश्न हैं और आपके Bihar Police में जो भी प्रश्न पूछे जाने की संभावना है। इसलिए आप सभी लोग इस सेशन के प्रश्नों को सॉल्व कीजिए, क्लास में ही याद कीजिए ताकि आपका एग्जाम से पहले प्रश्न रिवीजन हो जाए। और ध्यान रखिए, अब आपके पास काफ़ी समय कम है, यानी कि जिनका भी 1 अक्टूबर का एग्ज़ाम है उनका तो काफ़ी पास एग्ज़ाम आ गया है, यानी कि कुछ दिन का समय बचा है। आज आपका 26 सितंबर का दिनांक हुआ और देखिए काफ़ी कम समय अब आपके पास है। और 1 से 2 दिन में अब आपका टारगेट होना चाहिए कि अधिक से अधिक प्रश्नों को देख लें, जो प्रश्न पढ़ लिए हैं उसको याद कर लें, रिवीजन कर लें, ताकि प्रश्न आपसे बन पाए, परीक्षा में गलत ना हो। ठीक है, तो आइए हम लोग इस सेशन के माध्यम से अपने इम्पोर्टेंट प्रश्नों को सॉल्व करते हैं। प्रश्न सॉल्व करने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बगल वाले घंटी को दबा दीजिए, ताकि कोई भी वीडियो Bihar Police से संबंधित इस चैनल पर अपलोड किया जाए तो उसका नोटिफिकेशन आपके फ़ोन पे प्राप्त हो और देखिए वीडियो आप आसानी से देख सकें। ठीक है, तो आइए हम लोग अपने प्रश्नों को सॉल्व करते हैं। देखिए, सेशन का पहला प्रश्न आपके सामने है। पूछा गया है आपसे, बिहार राज्य कृषि उद्योग विकास परिषद की स्थापना कब हुई? बताइए, पहले नंबर प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? ऑप्शन ए में 1960 दिया गया है, बी में 1966, सी में 1968 और डी में 1972। ध्यान रखिएगा, पहले नंबर प्रश्न के लिए जो लोग भी सही जवाब ऑप्शन नंबर बी बता रहे हैं 1966, बिल्कुल आपका सही जवाब है। ध्यान रखिएगा, बिहार राज्य कृषि उद्योग विकास परिषद की स्थापना कब हुआ है? 1966 में हुआ है। यहीं पर आप लोग ध्यान रखिएगा, बिहार जो राज्य है, ध्यान रखिएगा, यानी कि भारत में लीची, मखाना, ठीक है, अमरूद, भिंडी का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है। और आपसे मध्य निषेध Bihar Police के एग्जाम में इस प्रश्न को पूछा गया है कि बिहार का कौन सा जिला लीची उत्पादन में अग्रणी है। तो ध्यान रखिएगा, मुजफ्फरपुर का नाम आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। और यहाँ पर शाही लीची का सर्वाधिक उत्पादन किया जाता है। ठीक है, तो देखिए पहले नंबर प्रश्न के लिए सही जवाब ऑप्शन नंबर बी को आप लोग ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न आपका 2 नंबर है। देखिए यहाँ पर सिंगल मेम्ब्रेन ब्राउन ऑर्गेनल है। देखिए इसके लिए 4 ऑप्शन दिया गया है। ऑप्शन ए में नाभिक, बी में लाइसोसोम, सी में राइबोसोम और डी में इनमें से कोई नहीं। तो ध्यान दीजिए, ऑप्शन नंबर बी होगा 2 नंबर प्रश्न के लिए सही जवाब, यानी कि सिंगल मेम्ब्रेन ब्राउन ऑर्गेनल है लाइसोसोम, आप लोग ध्यान रखिएगा। 2 के लिए सही जवाब ऑप्शन नंबर बी होगा। ठीक है, यहीं पे आप लोग ध्यान रखिएगा, single membrane bound cell organelle वे होते हैं जिनकी संरचनाओं के चारों ओर केवल एक मेम्ब्रेन होती है। क्या होती है? केवल एक मेम्ब्रेन होती है। इस बात को आप लोग ध्यान रखिएगा। यहीं पे आप लोग ध्यान रखिएगा, लाइसोसोम की खोज किसके द्वारा किया गया? तो 1958 ईस्वी में आप लोग ध्यान रखिएगा डी डोवे के द्वारा किया गया था। ठीक है, यानी कि क्रिश्चियन डी डोवे के द्वारा लाइसोसोम की खोज किया गया था। और यहीं से अगर आपसे प्रश्न पूछ ले कि आत्महत्या की थैली किसे कहा जाता है, तो ध्यान रखिएगा यानी कि लाइसोसोम आपके प्रश्न का सही जवाब होगा। ठीक है, तो यहाँ से आप लोग दो पॉइंट को ध्यान रखिएगा। अगर नाभिक का बात कर लिया जाए तो ध्यान रखिएगा 1831 ईस्वी में रॉबर्ट ब्राउन ने यानी कि नाभिक यानी कि केंद्रिका की खोज की थी। ठीक है, नाभिक यानी कि केंद्रिका की खोज की थी। यहीं पे बात किया जाए राइबोसोम का, तो ध्यान रखिएगा इसे प्रोटीन का कारखाना कहा जाता है, जहाँ पर प्रोटीन का संश्लेषण होता है। ठीक है, और इसकी खोज अगर आपसे पूछ लिया जाए तो ध्यान रखिएगा यानी कि 1955 में यानी कि जॉर्ज पेलैड ने किया था। किसने किया था? जॉर्ज पेलैड ने किया था। इस बात को आप लोग ध्यान रखिएगा। लेकिन पूछा गया है यानी कि सिंगल मेम्ब्रेन ब्राउन ऑर्गेनल के बारे में, तो आपके प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर बी होगा। ठीक है, अगला प्रश्न है देखिए 3 नंबर, पुष्प का नर जनन अंग पूछा गया है। ध्यान रखिएगा पुष्प का नर जनन अंग पुंकेसर, पुंकेसर या पुष्प केसर होता है। ठीक है, देखिए ऑप्शन में पुष्प केसर दिया गया है। 3 नंबर प्रश्न के लिए सही जवाब ऑप्शन नंबर बी को ध्यान रखिएगा। यहीं पे अगर आपसे पूछ लिया जाए कि मादा जननांग यानी कि पुष्पों में मादा जननांग का नाम अगर पूछा जाए तो स्त्री केसर आप लोग ध्यान रखिएगा। ठीक है, 3 के लिए सही जवाब ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए 4 नंबर, बिहार में होम रूल लीग का पहला अध्यक्ष कौन था? बताइए बिहार में होम रूल लीग का पहला अध्यक्ष कौन था, आपसे प्रश्न पूछा गया है। ध्यान रखिएगा आप सभी लोग, बिहार में होम रूल लीग का पहले अध्यक्ष का नाम मौलाना मजरुल हक है। ठीक है, बिहार में होम रूल लीग की स्थापना दिसंबर 1916 में हुआ था। कब हुआ था? दिसंबर 1916 में हुआ था। इस बात को आप लोग ध्यान रखिएगा। और दिसंबर 1916 में बाल गंगाधर तिलक के द्वारा भारत में स्वशासन के लिए राष्ट्रीय मांग का नेतृत्व करने के लिए की गई थी। ठीक है, इस बात को आप लोग ध्यान रखिएगा। लेकिन बिहार के संदर्भ में पूछा गया है, ध्यान रखिएगा आपके प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर बी होगा। ठीक है, प्रश्न है देखिए 5 नंबर, ओजोन परत के क्षय का कारण। देखिए ओजोन का सूत्र क्या होता है, ध्यान रखिएगा O3 होता है, इस बात को ध्यान रखिएगा। और इसके क्षय का कारण अगर आपसे पूछा गया है, ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर डी CFC यानी कि क्लोरोफ्लोरोकार्बन ओजोन परत के क्षय का क्या है, कारण है। इसके अलावा भी कुछ रासायनिक पदार्थ है जो ओजोन को क्या करते हैं, नष्ट करते हैं। ठीक है, आप लोग ध्यान रखिएगा halogen, methyl, chloroform, carbon tetrachloride, ठीक है, ये सब कुछ CFC के अलावे जो रासायनिक पदार्थ है जिससे ओजोन क्या हो रहा है, यानी कि ओजोन को हानि पहुंच रहा है, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा 5 नंबर प्रश्न के लिए सही जवाब। अगर देखिए अगला प्रश्न है आपका 6 नंबर, किस यात्री ने पटना को मुगल साम्राज्य का दूसरा सबसे बड़ा नगर तथा उत्तरी भारत का सबसे बड़ा व्यापारिक केंद्र बताया है? बताइए। 4 ऑप्शन 6 नंबर प्रश्न के लिए दिया गया है, ध्यान रखिएगा आप सभी लोग, यानी कि फ्रांसीसी व्यक्ति ट्रेवनियर का नाम आप लोग ध्यान रखिएगा, ऑप्शन नंबर डी ट्रेवनियर होगा। यहाँ पर ट्रेवनियर का नाम ध्यान रखिएगा, जिन्होंने यानी कि 1665 से लेकर के, यानी कि 1665 से लेकर के 1666 आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है, में बिहार की यात्रा की थी, ठीक है। और उसने अपने यात्रा विवरण में बिहार की प्रशासनिक व्यवस्था एवं वित्तीय व्यवस्था के संबंध में महत्वपूर्ण जानकारी दी थी, ठीक है। तो 6 के लिए सही जवाब ऑप्शन नंबर ध्यान रखिएगा डी हो जाएगा। थोड़ा सा इसको सुधार लीजिएगा, नाम हम स्पष्ट कर दिए हैं, ट्रेवनियर का नाम आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है, ट्रेवनियर का नाम आप लोग ध्यान रखिएगा, मैं लिख भी देता हूँ यहाँ पर, ध्यान रखिएगा ट्रेवनियर, ठीक है, ध्यान रखिएगा आप सभी लोग। चलिए अगला प्रश्न क्या है आपका, देखिए यहाँ पर 7 नंबर प्रश्न है, जंगली गधों का अभ्यारण्य कहाँ है, बताइए कहाँ पर है। तो देखिए 7 नंबर प्रश्न के लिए सही जवाब जो हो जाएगा, ध्यान रखिएगा आप सभी लोग, ऑप्शन नंबर यानी कि बी, यानी कि गुजरात में है, ठीक है, गुजरात में है, इस बात को आप लोग ध्यान रखिएगा। और इसका नाम क्या है, तो ध्यान रखिएगा घुड़खर, घुड़खर, ठीक है, घुड़खर अभ्यारण्य, ठीक है, ध्यान रखिएगा। चलिए तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा 7 नंबर प्रश्न के लिए सही जवाब। अगला प्रश्न है देखिए यहाँ पर 8 नंबर, बोरेक्स का रासायनिक सूत्र पूछा गया है आपसे, बोरेक्स का रासायनिक सूत्र पूछा गया है, बताइए क्या होगा। तो ध्यान रखिएगा Na2 हो जाएगा, ठीक है, और B4 हो जाएगा, O7 10H2O होता है, ठीक है। मिलाइए किस ऑप्शन में दिया गया है, तो ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर बी में दिया गया है Na2B4O7 10H2। तो देखिए ऑप्शन नंबर बी होगा 8 नंबर प्रश्न के लिए सही जवाब, इस बात को आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। यहीं पे आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। बोरेक्स सोडियम का क्या है, एक प्रकार का अयस्क है, ठीक है, और यह बोरान का एक बेरंग यौगिक है, क्या है, बेरंग यौगिक है, इसे पानी में घोला जा सकता है, ठीक है। और इसका उपयोग कीड़ों को मारने के लिए, कपड़े धोने और अन्य सफाई के कार्यों में इसका उपयोग किया जाता है, ठीक है। तो 8 के लिए सही जवाब ऑप्शन नंबर बी को आप लोग ध्यान रखिएगा। 9 नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से भारत का कौन सा पर्यावरण आंदोलन वृक्षों की कटाई को रोकने से सीधा संबंधित है? ध्यान रखिएगा चिपको आंदोलन आपके प्रश्न का सही जवाब होगा, ऑप्शन नंबर ए में दिया गया है, इस बात को आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। और देखिए यह आंदोलन कब शुरू किया गया था, तो ध्यान रखिएगा 1973 आपके प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। और यहीं पर ध्यान रखिएगा चिपको आंदोलन का नेतृत्वकर्ता आपसे पूछ लिया जाता है, तो ध्यान रखिएगा सुंदरलाल बहुगुणा का नाम आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो 9 के लिए सही जवाब ऑप्शन नंबर ए होगा।
10वां प्रश्न आपके सामने है, देखिए यहाँ पर ध्वनि प्रदूषण का मापन किस इकाई के द्वारा किया जाता है? ध्यान रखिएगा ध्वनि प्रदूषण का जो मापन किया जाता है ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा डेसिबल। 10 नंबर प्रश्न के लिए क्या हो जाएगा? डेसिबल, आप लोग ध्यान रखिएगा। और यहीं पर ध्यान रखिएगा जितनी ज़्यादा आवाज़ होगी डेसिबल उतना ही ज़्यादा होता है, ठीक है। और विश्व स्वास्थ्य संगठन ध्यान रखिएगा WHO 65 decibel से ऊपर के शोर को ध्वनि प्रदूषण के रूप में परिभाषित किया है, ठीक है। 65 डेसिबल के ऊपर के शोर को WHO ने क्या किया है? ध्वनि प्रदूषण में शामिल किया है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी ध्यान रखिएगा, 10 नंबर प्रश्न के लिए सही जवाब होगा, ठीक है। चलिए जूल तो आप लोग जानते हैं, कमेंट में बता दीजिए किसका इकाई है। चलिए 11 नंबर प्रश्न देखिए यहाँ पर अंतर्राष्ट्रीय ओजोन दिवस कब मनाया जाता है? तो ध्यान रखिएगा अंतर्राष्ट्रीय ओजोन दिवस ऑप्शन नंबर ए 16 सितंबर को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? 16 सितंबर आपके प्रश्न का सही जवाब होगा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न क्या है देख लीजिए यहाँ पर 12 नंबर, निम्नलिखित में से कौन मधुबनी पेंटिंग से संबंधित है? कौन मधुबनी पेंटिंग से संबंधित है आपसे प्रश्न पूछा गया है। ध्यान रखिएगा मधुबनी पेंटिंग से संबंधित महासुंदरी देवी, गंगा देवी, सीता देवी, ये तीनों लोग संबंधित है। ऑप्शन नंबर डी में दिया गया है उपयुक्त सभी आपके प्रश्न का सही जवाब होगा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है देखिए यहाँ पर 13 नंबर, इनमें से कौन बिहार में किसान आंदोलन के साथ जुड़े थे? बिहार में किसान आंदोलन के साथ कौन जुड़े थे आपसे प्रश्न पूछा गया है। और आप लोग ध्यान रखिएगा, आप सभी को पता होगा कि 1917 में गांधी जी ने पहला यानी कि किसान आंदोलन बिहार यानी कि चंपारण से शुरू किए थे। और ध्यान रखिएगा आप सभी लोग यानी कि ऑप्शन नंबर ए राजेंद्र प्रसाद जुड़े हैं, ठीक है, राजेंद्र प्रसाद जुड़े हैं। आपके प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर ए होगा, ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है 14 नंबर, उत्प्रेरक ऐसा पदार्थ है जो रासायनिक अभिक्रिया की दर को क्या करता है? तो बताइए। देखिए उत्प्रेरक के बारे में अगर आप लोग जानते हैं तो आसानी से आप लोग बता सकते हैं कि उत्प्रेरक ऐसा पदार्थ है जो रासायनिक प्रतिक्रिया की दर को बढ़ाता है और उत्प्रेरक रासायनिक अभिक्रिया में भाग नहीं लेता है, ठीक है, केवल क्रिया की गति को प्रभावित करता है कौन? उत्प्रेरक। तो देखिए ध्यान दीजिए 14 के लिए सही जवाब निकल जाएगा, बढ़ाता है, ऑप्शन नंबर बी आपके प्रश्न का सही जवाब होगा, ठीक है। चलिए देखिए यहाँ पर 15 नंबर प्रश्न है, हीरे में रासायनिक बंधों की प्रकृति होती है। प्रकृति आपसे पूछा गया है। देखिए हीरे में जब आपसे पूछा गया है, ध्यान रखिएगा हीरा दुनिया का सबसे ज़्यादा कठोर पदार्थ है, इस बात को आप लोग ध्यान रखिएगा। और इसमें सहसंयोजी बंध होता है, ठीक है। देखिए ऑप्शन नंबर किसमें दिया गया है, ध्यान रखिएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर बी 15 नंबर प्रश्न का सही जवाब होगा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखिए 16 नंबर प्रश्न को पढ़िए, आइसोटोप्स या समस्थानिक क्या है। देखिए इस प्रश्न को पिछले सेट में हम जरूर आपको सॉल्व कराए होंगे, अगर आपको याद होगा तो आसानी से इस प्रश्न का सही जवाब बता सकते हैं। ऑप्शन आप लोग देख लीजिए, नीचे दिया गया है ऑप्शन नंबर डी, एक तत्व के परमाणु जिनमें एक ही परमाणु क्रमांक है लेकिन द्रव्यमान संख्या क्या है, भिन्न है, यानी कि परमाणु संख्या समान हो द्रव्यमान संख्या भिन्न होता है, उसे क्या कहा जाता है? तो ध्यान रखिएगा उसे जो कहा जाता है आइसोटोप्स या समस्थानिक कहा जाता है। ठीक है, तो 16 के लिए सही जवाब ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न क्या है, 17 नंबर देख लीजिए, कार्बन के अन्य परमाणुओं के साथ आबंध बनाने के लिए कार्बन की अद्वितीय क्षमता को क्या कहते हैं? अद्वितीय क्षमता को क्या कहा जाता है, आपसे प्रश्न पूछा गया है। ध्यान रखिएगा इस प्रश्न के लिए जो लोग भी सही जवाब ऑप्शन नंबर बी बता रहे हैं श्रृंखलन, बिल्कुल आपका सही जवाब होगा। ठीक है, अगला प्रश्न है 18 नंबर, देखिए यहाँ पर फ्लैगशिप प्रोग्राम PM Shri यानी कि PM Shri किस मंत्रालय की पहल है? बताइए किस मंत्रालय की पहल है। 18 नंबर प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? तो ध्यान रखिएगा यह जो मंत्रालय पूछा गया है आपके प्रश्न का सही जवाब क्या होगा, तो शिक्षा मंत्रालय हो जाएगा। क्या हो जाएगा? शिक्षा मंत्रालय आपके प्रश्न का सही जवाब होगा, इस बात को आप लोग ध्यान रखिएगा। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न क्या है देखिए 19 नंबर, निम्न में से किस पोषक तत्व की कमी गंडमाला का सर्वाधिक सामान्य कारण है? बताइए 19 का सही जवाब क्या होगा? तो ध्यान रखिएगा आयोडीन की कमी के कारण गंडमाला या ध्यान रखिएगा गलघोटू रोग यानी कि गलघोटू रोग जिसे घेंघा रोग कहा जाता है, और इसकी कमी से थायराइड ग्रंथि बढ़ने लगती है, जिससे गले में क्या हो जाता है, ऊपर सूजन हो जाता है, ऐसे आप लोग देखे होंगे। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा आयोडीन आपके प्रश्न का सही जवाब होगा, ऑप्शन नंबर डी को आप लोग ध्यान रखिएगा। 20 नंबर प्रश्न है, अमेरिका की कौन सी बैंक ने खुद को दिवालिया घोषित कर दिया है? बताइए कौन सा बैंक किया है खुद को दिवालिया घोषित? तो ध्यान रखिएगा अमेरिका के सिलिकॉन वैली बैंक ने खुद को दिवालिया बैंक घोषित कर दिया। ठीक है, सिलिकॉन वैली बैंक यानी कि SVB, ध्यान रखिएगा SVB को इसके रेगुलेटर्स ने शट डाउन कर दिया है और अमेरिका में सबसे बड़ा बैंक ऑफ अमेरिका कॉरपोरेशन है, इस बात को भी आप लोग ध्यान रखिएगा। ठीक है, तो देखिए कौन सा बैंक किया है, तो ऑप्शन नंबर बी होगा आपके प्रश्न का सही जवाब। चलिए अगला प्रश्न है 21 नंबर, बोरा गुफाएं भारत के पूर्वी तट पर निम्न में से किस पहाड़ियों में स्थित है? बताइए किन पहाड़ियों में स्थित है? तो ध्यान रखिएगा यह पूर्वी तट पर अंतरागिरी पहाड़ी में स्थित है। ठीक है, अंतरागिरी पहाड़ी में स्थित है। आप लोग के प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? तो ध्यान रखिएगा यानी कि अंतरागिरी पहाड़ी, ऑप्शन नंबर डी आपके प्रश्न का सही जवाब होगा। ठीक है, 22 नंबर प्रश्न को पढ़िए आप लोग। 2011 की जनगणना के अनुसार भारत के किस राज्य में लिंगानुपात सबसे कम है, यानी कि प्रति 1000 पुरुषों पर महिलाओं की संख्या। देखिए 22 नंबर प्रश्न जनगणना से संबंधित है और प्रश्न काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इस बात को आप लोग ध्यान रखिएगा। ध्यान रखिएगा हरियाणा आपके प्रश्न का सही जवाब होगा, ठीक है, हरियाणा आपके प्रश्न का सही जवाब होगा। कितना है लिंगानुपात, तो ध्यान रखिएगा 877, ठीक है, 877 आप लोग ध्यान रखिएगा। यहीं पर सबसे अधिक लिंगानुपात वाला राज्य पूछ लिया जाए तो ध्यान रखिएगा केरल हो जाएगा, ठीक है, केरल हो जाएगा। कितना है तो 1084, 1000 पुरुष पर 1084 महिला है, इस बात को आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। देखिए आपके प्रश्न का सही जवाब कम पूछा गया है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ठीक है। चलिए 23 नंबर प्रश्न है, किस नदी को कुछ लोग दक्षिण की गंगा के रूप में मानते हैं? किस नदी को मानते हैं आपसे प्रश्न पूछा गया है। ध्यान रखिएगा कावेरी नदी को भारत में दक्षिण की गंगा के रूप में जाना जाता है। कावेरी नदी ध्यान रखिएगा कर्नाटक और तमिलनाडु राज्यों से होकर के बहती है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर देखिए सी आपके प्रश्न का सही जवाब होगा, ठीक है। चलिए ध्यान रखिएगा गोदावरी नदी प्रायद्वीपीय भारत की सबसे बड़ी नदी है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न आपका 24 नंबर है। देखिए प्रश्न को पढ़िए, निम्न में से किस वर्ष में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने संविधान सभा की मांग की थी? ध्यान रखिएगा 24 नंबर प्रश्न के लिए सही जवाब ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा 1934, यानी कि सन 1934 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने संविधान सभा की मांग की थी। और ध्यान दीजिएगा 1934 में भारत में कम्युनिस्ट आंदोलन के जो नेता थे जिनका नाम क्या था, एम एन राय, आप लोग ध्यान रखिएगा, इन्होंने सर्वप्रथम संविधान सभा के लिए विचार दिया था, ठीक है। इस बात को आप लोग ध्यान रखिएगा, ऑप्शन नंबर डी होगा 24 नंबर प्रश्न का सही जवाब। 25 नंबर प्रश्न है आपके सामने, बिहार में महिलाओं के कल्याण के लिए कौन सी योजना नहीं चलाई जा रही है? कौन सी योजना नहीं चलाई जा रही है आपसे पूछा गया है। ध्यान रखिएगा 25 के लिए जो आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, नारी उत्थान एवं सशक्तिकरण। बाकी मुख्यमंत्री कन्या उत्थान योजना सही है, कन्या विवाह योजना सही है, नारी शक्ति योजना सही है, ठीक है, नहीं चलाया जा रहा है, ऑप्शन नंबर सी आपके प्रश्न का सही जवाब होगा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न क्या है, देखिए यहाँ पर 26 नंबर, डैश ने एटम बम का आविष्कार किया था। किसने एटम बम का आविष्कार किया था, यानी कि परमाणु बम आपसे पूछा गया है। ध्यान रखिएगा यानी कि जे रॉबर्ट, यानी कि जे रॉबर्ट ओपेनहाइमर का नाम आप लोग ध्यान रखिएगा, और ठीक है। और पहला एटम बम का जो परीक्षण हुआ था ध्यान रखिएगा 16 जुलाई, ठीक है, 16 जुलाई 1945 आप लोग ध्यान रखिएगा अमेरिका में किया गया था, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी आपके प्रश्न का सही जवाब होगा, ध्यान रखिएगा।
28 नंबर प्रश्न है, देखिए आप लोग, 1 किलोवाट घंटा बराबर होता है, किसके बराबर होता है? तो ध्यान दीजिएगा 3.6 गुणे 10 के पावर 6 जूल के बराबर होता है। लेकिन पावर में देखिए 5 दिया गया है और जब एक पावर घट जाएगा तो यहाँ से पॉइंट हट जाएगा तो केवल 36 बचेगा। ध्यान दीजिएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा 36 गुणे 10 के पावर 5 जूल आपके प्रश्न का सही जवाब होगा, ठीक है। 29 नंबर प्रश्न है, देखिए यहाँ पर भारत का प्राचीनतम विशाल उद्योग आपसे पूछा गया है। ध्यान दीजिएगा भारत का सबसे प्राचीनतम और बड़ा उद्योग सूती उद्योग हो जाएगा, ठीक है। सूती वस्त्र उद्योग की शुरुआत 1818 में हुई, ठीक है। पहली बार सूती कपड़ा मिल कोलकाता के पास फोर्ट ग्लास्टर में शुरू की गई थी, ठीक है। भारत की पहली आधुनिक सूती कपड़ा मिल की स्थापना अगर आपसे पूछ ले, ध्यान रखिएगा 1954, ठीक है, ध्यान रखिएगा पुराना पूछा गया है, ऑप्शन नंबर ए होगा आपके प्रश्न का सही जवाब, यानी कि 29 के लिए आपके प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर ए को आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है, देखिए यहाँ पर 30 नंबर, चींटियों में कौन सा अम्ल पाया जाता है? ध्यान रखिएगा चींटी में कौन सा अम्ल पाया जाता है, फॉर्मिक अम्ल आपके प्रश्न का सही जवाब होगा, ठीक है, ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न क्या है, देखिए यहाँ पर 31 नंबर जो प्रश्न है, पढ़िए प्रश्न को। दादा साहेब फाल्के अंतर्राष्ट्रीय फिल्म समारोह 2023 में किस फिल्म को बेस्ट फिल्म का पुरस्कार दिया गया है? बताइए किस फिल्म को दिया गया है? तो ध्यान रखिएगा the Kashmir files, आप लोग ध्यान रखिएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा 31 नंबर प्रश्न का सही जवाब, ठीक है, ध्यान रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न क्या है, 32 नंबर, एक इलेक्ट्रॉन एक नकारात्मक आवेश है, बताइए कितना होता है आवेश? तो ध्यान रखिएगा 1.6 गुणे 10 के पावर -19 कूलम, ऑप्शन नंबर D आपके प्रश्न का सही जवाब होगा, ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है 33 नंबर, राष्ट्रीय विज्ञान दिवस 2023 का थीम क्या है? देखिए 2023 का थीम अगर आपसे पूछा गया है तो ध्यान रखिएगा 33 के लिए जो सही जवाब होगा यानी कि ग्लोबल साइंस, यानी कि global science for global well being हो जाएगा, ठीक है, ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर बी 33 नंबर प्रश्न का सही जवाब होगा। 34 नंबर प्रश्न है, यूरिया निम्न में से किस प्रकार का फर्टिलाइजर है? बताइए किस प्रकार का फर्टिलाइजर है? तो ध्यान रखिएगा यूरिया जो है ऑप्शन नंबर ए नाइट्रोजन, आप लोग ध्यान रखिएगा आपके प्रश्न का सही जवाब होगा। 35 नंबर प्रश्न है, राष्ट्रपति भवन स्थित मुगल गार्डन का नाम बदल करके क्या रखा गया है? मुगल गार्डन का नाम बदल करके आप लोग ध्यान रखिएगा, यानी कि 35 के लिए जो आपका सही जवाब हो जाएगा अमृत उद्यान, आप लोग ध्यान रखिएगा अमृत उद्यान आपके प्रश्न का सही जवाब होगा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है, देखिए यहाँ पर 36 नंबर, पढ़िए प्रश्न को। उस प्रसिद्ध भारतीय चित्रकार का नाम क्या है जिसे भारत के ब्रिटिश वायसराय लॉर्ड कर्जन के द्वारा केसर ए हिंद स्वर्ण पदक से सम्मानित किया गया था? बताइए, आपसे प्रश्न पूछा गया है और आपके प्रश्न का सही जवाब क्या हो जाएगा? तो ध्यान रखिएगा आपके प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर यानी कि सी हो जाएगा, राजा रवि वर्मा का नाम आप लोग ध्यान रखिएगा। राजा रवि वर्मा आपके प्रश्न का सही जवाब होगा। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न क्या है यहाँ पर देख लीजिए, 37 नंबर, ओलंपिक पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला का नाम क्या है? पहली भारतीय महिला का नाम आपसे पूछा गया है, ध्यान रखिएगा पहली भारतीय महिला का नाम कर्णम मल्लेश्वरी हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए आपके प्रश्न का सही जवाब होगा। ठीक है, और इनका संबंध अगर आपसे पूछ ले तो ध्यान रखिएगा किस खेल से है, तो भारोत्तोलक से है। ठीक है, भारोत्तोलक आप लोग ध्यान रखिएगा। और इन्हें 1995 में राजीव गांधी खेल रत्न भी दिया गया है और भारत का सर्वोच्च खेल सम्मान है, इस बात को आप लोग ध्यान रखिएगा। वही 1999 में इन्हें नागरिक पद्मश्री पुरस्कार भी मिला है, यानी कि 1999 में नागरिक पद्मश्री पुरस्कार मिला है और 1995 में आप लोग ध्यान रखिएगा यानी कि राजीव गांधी खेल रत्न भी इन्हें दिया गया है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर ए को ध्यान रखिएगा, 37 नंबर प्रश्न का सही जवाब होगा। 38 नंबर प्रश्न है, चेजिंग इंडिया पुस्तक के लेखक बताइए कौन है? तो ध्यान रखिएगा इस पुस्तक के जो लेखक है पूर्व प्रधानमंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंह है। ठीक है, ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर डी में दिया गया है, 38 के लिए सही जवाब होगा। 39 नंबर प्रश्न है आपका, रुक्मिणी देवी अरुंडेल निम्नलिखित में से किस नृत्य से संबंधित है? देखिए रुक्मिणी देवी का अगर संबंध आपसे पूछा गया है तो भरतनाट्यम आप लोग ध्यान रखिएगा, ऑप्शन नंबर बी, यानी कि 39 नंबर प्रश्न के लिए सही जवाब आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, इस बात को आप लोग ध्यान रखिएगा। ठीक है, ध्यान रखिएगा कथक आपसे पूछ ले तो उत्तर प्रदेश से संबंधित हो जाएगा, कथकली केरल, कुचिपुड़ी ध्यान रखिएगा आंध्र प्रदेश। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न है आपका 40 नंबर, भारत के जन्म दिवस पर सुशासन दिवस मनाता है, बताइए 40 के लिए सही जवाब क्या होगा? तो ध्यान रखिएगा 40 के लिए जो आपका सही जवाब हो जाएगा, और ऑप्शन आप लोग देख लीजिए। देखिए सी में अटल बिहारी वाजपेयी दिया गया है, डी में BR Ambedkar दिया गया है, तो ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, यानी कि अटल बिहारी वाजपेयी आपके यानी कि 40 नंबर प्रश्न के लिए सही जवाब होगा। ठीक है, ध्यान रखिएगा अटल बिहारी वाजपेयी पूर्व प्रधानमंत्री रह चुके हैं। ठीक है, इस बात को आप लोग ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न 41 नंबर है, गोल गुंबज भारत के किस राज्य में स्थित है? तो देखिए गोल गुंबज जो हो जाएगा ध्यान रखिएगा आप सभी लोग बीजापुर में स्थित है। ठीक है, इब्राहिम आदिल शाह द्वितीय आदिल शाह राजवंश का मकबरा है, इस बात को आप लोग ध्यान रखिएगा। और विजयपुर कहाँ पड़ता है? तो कर्नाटक में पड़ता है। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी आपके प्रश्न का सही जवाब होगा, यानी कि 41 के लिए ऑप्शन नंबर बी को आप लोग ध्यान रखिएगा। 42 नंबर प्रश्न है, बहुकला परिसर भारत भवन भारत के किस शहर में स्थित है? इसका उद्घाटन तत्कालीन प्रधानमंत्री श्रीमती इंदिरा गांधी के द्वारा 1982 में किया गया था। बताइए कहाँ पर स्थित है? तो ध्यान रखिएगा यानी कि मध्य प्रदेश आपके प्रश्न का सही जवाब होगा, और मध्य प्रदेश भोपाल आप लोग ध्यान रखिएगा। ठीक है, भोपाल।
चलिए अगला प्रश्न क्या है, 23 नंबर प्रश्न है आपका, देख लीजिए, कला मेझोतु एक रस्म कला रूप है जो पाया जाता है, ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर बी केरल में पाया जाता है, ठीक है। 44 नंबर प्रश्न को सॉल्व कीजिए, मेगुड़ी मंदिर किस वर्तमान राज्य में है? तो ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर सी को कर्नाटक में स्थित है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है 45 नंबर, भारत की सबसे लंबी निरंतर दीवार जो विश्व की दूसरी सबसे लंबी दीवार है किले में स्थित है, मतलब किस किले में स्थित है आपसे प्रश्न पूछा गया है। तो ध्यान रखिएगा यानी कि 45 के लिए जो आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए को ध्यान रखिएगा, कुंभलगढ़ आपके प्रश्न का सही जवाब होगा, ठीक है। और यहीं पर आप लोग ध्यान रखिएगा एक चीज़ को, और ध्यान रखिएगा यह राजस्थान राज्य में है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है 46 नंबर, यूएन के सुरक्षा परिषद में कितने अस्थायी सदस्य हैं? तो देखिए अस्थायी सदस्य कितने हैं, 10 है, इस बात को आप लोग ध्यान रखिएगा। जबकि कुल सदस्य पूछ लिया जाए तो 15 सदस्य हो जाएंगे, ठीक है। और देखिए स्थायी सदस्य 5 है, चीन है, ठीक है, फ्रांस है, ठीक है, रूस का नाम आप लोग ध्यान रखिएगा। इसके अलावा आप लोग ध्यान रखिएगा यानी कि यूनाइटेड किंगडम, संयुक्त राज्य अमेरिका का नाम आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए होगा 46 नंबर प्रश्न का सही जवाब। 47 नंबर प्रश्न है, कौफुली निम्नलिखित में से किस राज्य के व्यंजन का व्यंजन है? बताइए किस राज्य का है? तो ध्यान रखिएगा उत्तराखंड आपके प्रश्न का सही जवाब होगा, ऑप्शन नंबर डी में दिया गया, ठीक है। अगला प्रश्न है देखिए 48 नंबर, खरना बिहार में किस त्यौहार से संबंधित है? तो देखिए काफ़ी चर्चित पूजा है छठ पूजा, आप लोग ध्यान रखिएगा। ऑप्शन नंबर सी आपके प्रश्न का क्या हो जाएगा, सही जवाब हो जाएगा, ठीक है, ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न देखिए यहाँ पर क्या है 49 नंबर, कुलांगर शब्द के उचित वाक्यों का चयन कीजिए। देखिए उचित वाक्य का चयन आपसे पूछा गया है, ध्यान रखिएगा आपके प्रश्न के लिए सही जवाब अपने ही कुल का नाश करने वाला व्यक्ति, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए होगा 49 नंबर प्रश्न के लिए सही जवाब। 50 नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द अर्जुन का पर्यायवाची नहीं है? अर्जुन का पर्यायवाची कौन नहीं है? तो ध्यान रखिएगा यानी कि सुत पुत्र शब्द अर्जुन का क्या है, पर्यायवाची नहीं है, यह कर्ण का पर्यायवाची है। किसका है? कर्ण का पर्यायवाची है, इस बात को आप लोग ध्यान रखिएगा। ऑप्शन नंबर सी आपके प्रश्न का सही जवाब होगा। बाकी गुंडाकेश, कौन्तेय, सव्यसाची ये सब क्या है, अर्जुन का पर्यायवाची है, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी होगा 50 के लिए सही जवाब। अगला प्रश्न है 51 नंबर, भारत के लौह पुरुष के नाम से किसे जाना जाता है? तो ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर सी को ध्यान रखिएगा, सरदार वल्लभ भाई पटेल का नाम आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। यानी कि 51 के लिए सही जवाब ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला प्रश्न है 52 नंबर, भारतीय संविधान के किस भाग में मौलिक अधिकार सूचीबद्ध है? देखिए सूचीबद्ध अगर पूछा गया है तो भाग 3 आपके प्रश्न का सही जवाब होगा, ठीक है, भाग 3 होगा, ऑप्शन हम दिखा देंगे। यहीं पर आप लोग ध्यान रखिएगा, अनुच्छेद पूछ ले तो 12 से लेकर के 35 तक आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए ऑप्शन आपके पास है, देख लीजिए, ऑप्शन नंबर सी होगा आपके प्रश्न का सही जवाब। अगला प्रश्न है 53 नंबर, सलाइवा में विद्यमान एंजाइम का नाम बताइए जो स्टार्च को जोड़ता है। बताइए स्टार्च को कौन जोड़ता है? तो ध्यान रखिएगा स्टार्च को जो जोड़ने का काम करता है, यानी कि 53 के लिए जो आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी को ध्यान रखिएगा, इमाइलेज, ऑप्शन नंबर सी आपके प्रश्न का सही जवाब होगा। 54 नंबर प्रश्न है, पसीना निकलने से शरीर का सबसे उपयोगी कार्य होता है, कौन सा कार्य होता है आपसे पूछा गया है। तो देखिए कार्य पूछा गया है, ध्यान रखिएगा शरीर का ताप नियंत्रित होना, ऑप्शन नंबर बी आपके प्रश्न का सही जवाब होगा। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए, मैथ का प्रश्न दिया गया है, साइन एक्स का मान दिया गया है कितना, 12/37। तो आपसे पूछा गया है किसका मान, तो एक्स का मान आपसे पूछा गया है। ठीक है, देखिए जब इस प्रश्न को आप लोग सॉल्व कीजिएगा तो आप सभी जानते हैं कि जो साइन कॉस टेन जो होता है किस त्रिभुज पे लागू होता है, तो समकोण त्रिभुज पे लागू होता है। ठीक है, और आप सभी को पता होगा कि साइन थीटा बराबर क्या होता है, तो ध्यान रखिएगा, सॉरी टेन एक्स का मान आपसे पूछा गया, साइन थीटा बराबर क्या होता है, तो ध्यान रखिएगा यानी कि लंब बटा क्या होता है, कर्ण होता है। तो लंब और कर्ण से आप लोग ध्यान दीजिए, यहाँ से निकाल लीजिए मान, यानी कि पाइथागोरस प्रमेय निकाल लगा करके। ठीक है, और टेन का फॉर्मूला क्या होता है, यानी कि टेन एक्स क्या होता है, तो ध्यान रखिएगा टेन एक्स यानी कि टेन थीटा बराबर या टेन एक्स बराबर क्या होता है, तो ध्यान रखिएगा यानी कि लंब बटा क्या होता है, यानी कि आधार होता है। और आप लोग आसानी से इस फार्मूला पर निकाल सकते हैं मान। और देखिए आपके प्रश्न का सही जवाब क्या आ जाएगा, तो ध्यान रखिएगा 12/35 आएगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी आपके प्रश्न का सही जवाब आएगा। अगला प्रश्न देखिए 56 नंबर, भारत में राष्ट्रीय मतदाता दिवस कब मनाया जाता है? तो राष्ट्रीय मतदाता दिवस 25 जनवरी को मनाया जाता है। ऑप्शन नंबर बी आपके प्रश्न का सही जवाब होगा। ठीक है, यहीं पर ध्यान रखिएगा चुनाव आयोग की स्थापना कब हुआ था, तो 25 जनवरी 1900 कब हुआ था, 50 को हुआ था। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न है आपका 57 नंबर, इलेक्ट्रॉन तब तक युग्मित नहीं होते हैं जब तक कि उनके लिए प्राप्त रिक्त कक्षक समाप्त न हो जाए, यह सिद्धांत कहलाता है। यह सिद्धांत क्या कहलाता है? तो ध्यान रखिएगा यह जो सिद्धांत कहलाता है, यानी कि 57 नंबर प्रश्न के लिए जो आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए को ध्यान रखिएगा, हुंड का नियम। ठीक है, अगला प्रश्न है 58 नंबर, देखिए यहाँ पर मनुष्य में निषेचन डैश में होता है, तो फिलोपियन ट्यूब में होता है। ऑप्शन नंबर ए 58 नंबर प्रश्न के लिए सही जवाब हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए यहाँ पर 59 नंबर है, भगवान कृष्ण का जन्मोत्सव किस नाम से प्रसिद्ध है? तो देखिए यानी कि अष्टमी, आप लोग ध्यान रखिएगा 59 नंबर प्रश्न के लिए, सॉरी अष्टमी नहीं जन्माष्टमी, ऑप्शन नंबर सी आपके प्रश्न का क्या होगा, सही जवाब होगा। 60 नंबर प्रश्न है, राष्ट्रीय ग्रामीण विकास संस्थान कहाँ पर अवस्थित है? तो देखिए राष्ट्रीय ग्रामीण विकास संस्थान जो अवस्थित है ऑप्शन नंबर बी हैदराबाद आपके प्रश्न का सही जवाब होगा। ठीक है, ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है 61 नंबर, संसद के दोनों सदनों को बुलाने की शक्ति किसने निहित है, किसके पास निहित है? तो देखिए संसद के दोनों सदनों को बुलाने की जो शक्ति है ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर डी राष्ट्रपति में। अगला प्रश्न है 62 नंबर, देखिए यहाँ पर लैक्टोज बना होता है, बताइए किससे बना होता है? तो लैक्टोज जो बना होता है आप लोग ध्यान रखिएगा, यानी कि option C glucose plus galactose से बना होता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी आपके प्रश्न का सही जवाब होगा। 63 नंबर प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ, ठीक है, यानी कि FIH का मुख्यालय कहाँ स्थित है? बताइए कहाँ पर स्थित है, ध्यान रखिएगा। इसके लिए ऑप्शन और देख लीजिए आप लोग, ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर सी स्विट्जरलैंड में स्थित है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न देखिए आपका है क्या 64 नंबर, निम्नलिखित में से वर्तनी की दृष्टि से सही शब्द आपसे पूछा गया है। तो वर्तनी के दृष्टि से सही शब्द ऑप्शन नंबर डी को ध्यान रखिएगा, रणनीति। रणनीति आपके प्रश्न का क्या हो जाएगा, सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखिए, मैथ का प्रश्न है और मैं बार बार बोलता हूं कि मैथ के प्रश्न को खुद से सॉल्व कीजिए। हालांकि जीके जीएस के डिस्कशन में ही वीडियो इतना ज़्यादा लॉन्ग हो जाता है कि मैथ का प्रश्न सॉल्व कराना मुश्किल हो जाता है, ठीक है, लेकिन आप लोग ट्राई कीजिए, ठीक है। 65 के लिए जब आप लोग सॉल्व कीजिएगा तो आपका सही जवाब क्या आएगा, तो ध्यान रखिएगा 65 के लिए सही जवाब ऑप्शन नंबर सी आ जाएगा, यानी कि 1056 सेंटीमीटर क्यूब आ जाएगा, ठीक है, ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है देखिए यहाँ पर 66 number, Anil goes to office dash bus, बताइए डैश के जगह पर क्या भरा जाएगा, तो ध्यान रखिएगा यानी कि 66 नंबर प्रश्न के लिए जो आपका सही जवाब हो जाएगा, ध्यान रखिएगा यानी कि ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, डी को ध्यान रखिएगा, वाई भरा जाएगा, ठीक है, यानी कि Anil goes to office by bus, आप लोग ध्यान रखिएगा। ऑप्शन नंबर डी आपके 66 नंबर प्रश्न का सही जवाब होगा। 67 नंबर प्रश्न है, निम्न में से किसने वर्ष 1503 में भारत में पहला यूरोपीय किला बनवाया था? किसने बनवाया था? तो ध्यान रखिएगा यूरोपीय किला सर्वप्रथम यानी कि पुर्तगालियों के द्वारा बनवाया गया था। और ध्यान रखिएगा यहीं पर ऑप्शन नंबर डी आपके प्रश्न का सही जवाब होगा। 68 नंबर प्रश्न है, विजयनगर साम्राज्य की स्थापना निम्नलिखित में से किस वर्ष की गई थी? तो विजयनगर साम्राज्य की स्थापना 1336 में किया गया था, ऑप्शन नंबर डी में दिया गया है, ध्यान रखिएगा आप सभी लोग। और यहीं पर आप लोग ध्यान रखिएगा विजयनगर साम्राज्य की अगर आपसे पूछ लिया जाए कि स्थापना किसने किया था, तो ध्यान रखिएगा हरिहर और बुक्का ने किया था। किसने किया था? हरिहर और बुक्का, आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है आपका देखिए 69 नंबर, लोकसभा का अध्यक्ष अपना इस्तीफा निम्नलिखित में से सौंपता है, किसको सौंपता है? तो उपाध्यक्ष को सौंपता है, ऑप्शन नंबर ए लोकसभा के उपाध्यक्ष आपके प्रश्न का क्या हो जाएगा, सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। ध्यान देखिए अगला प्रश्न है 70 नंबर, 11वीं पंचवर्षीय योजना का उद्देश्य आपसे पूछा गया है, ध्यान रखिएगा उद्देश्य क्या था, तो 70 के लिए सही जवाब ऑप्शन नंबर बी को ध्यान रखिएगा, समाविष्ट आर्थिक वृद्धि आपके प्रश्न का सही जवाब होगा, ठीक है। चलिए 71 नंबर प्रश्न है, जल में कठोरता किसकी उपस्थिति के कारण आ जाती है? तो जल में कठोरता आप लोग ध्यान रखिएगा यानी कि कैल्शियम तथा मैग्नीशियम क्लोराइड के कारण आती है, ठीक है, कैल्शियम तथा magnesium chloride, option number C आपके 71 नंबर प्रश्न के लिए सही जवाब होगा।
72 नंबर प्रश्न है, भारत का इतिहास सिंधु घाटी सभ्यता के जन्म से शुरू होता है जो लगभग अस्तित्व में आई थी। कब आई थी अस्तित्व में? तो ध्यान रखिएगा यानी कि 2500 ईसा पूर्व, आप लोग ध्यान रखिएगा। ऑप्शन नंबर यानी कि ए आपके प्रश्न का सही जवाब होगा। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न है 73 नंबर, मानव त्वचा, बाल और आंखों को उनका रंग देने वाले रंजक को क्या कहा जाता है? तो देखिए इस रंजक को ध्यान रखिएगा यानी कि मेलेनिन कहा जाता है। ऑप्शन नंबर ए आपके प्रश्न का क्या होगा, सही जवाब होगा। 74 नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस राज्य में कर्क रेखा गुजरती है? आप सभी को पता है कि कर्क रेखा भारत के कुल कितने राज्यों से होकर गुजरती है? 8 राज्यों से होकर गुजरती है। गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम। ठीक है, और यहीं पर ध्यान रखिएगा यानी कि राज्य का नाम दिया गया है, तो 74 के लिए जो आपका सही जवाब हो जाएगा ध्यान रखिएगा आप सभी लोग ऑप्शन नंबर बी मिजोरम। ठीक है, अगला प्रश्न 75 नंबर है, किसके शासनकाल में ह्वेनसांग भारत आया था? किसके शासनकाल में आया था? तो ध्यान रखिएगा यानी कि हर्षवर्धन के शासनकाल में आया था। ठीक है, और हर्षवर्धन की राजधानी कहाँ थी? कन्नौज यानी कि उत्तर प्रदेश। इस बात को भी आप लोग ध्यान रखिएगा। ऑप्शन नंबर बी 75 नंबर प्रश्न के लिए सही जवाब होगा। 76 नंबर प्रश्न है, देश में चीनी मिलों की सर्वाधिक संख्या किस राज्य में है? तो देश में चीनी मिलों की सर्वाधिक संख्या आप लोग ध्यान रखिएगा उत्तर प्रदेश में है। ठीक है, उत्तर प्रदेश आपके प्रश्न का क्या होगा, सही जवाब होगा, यानी कि कहाँ है, ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न क्या है, देखिए यहाँ पर 77 नंबर प्रश्न पूछा गया है, ध्यान रखिएगा 77 नंबर प्रश्न है, find the word just opposite, यानी कि इनवर्स आपसे पूछा गया है, विपरीत पूछा गया है ऑफ टाइमिट। टाइमिट का अर्थ क्या होता है? तो ध्यान रखिएगा टाइमिट का अर्थ डरपोक होता है, डरपोक होता है, और इसका विलोम क्या हो जाएगा? तो ध्यान रखिएगा ब्रेव यानी कि बहादुर हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी 77 नंबर प्रश्न के लिए सही जवाब होगा। अगला प्रश्न है 78 नंबर, निम्नलिखित में से कौन सा मौर्य शासक बौद्ध धर्म का अनुयायी बना? कौन बना था बौद्ध धर्म का अनुयायी आपसे पूछा गया है। ध्यान रखिएगा अशोक बौद्ध धर्म के अनुयायी थे, यानी कि कौन बने थे? अशोक आपके प्रश्न का सही जवाब होगा, यानी कि ऑप्शन नंबर सी में दिया गया है। ठीक है, ध्यान रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न क्या है 79 नंबर, जैन मठ संस्थानों को क्या कहा जाता है? बताइए क्या कहा जाता है? ध्यान रखिएगा जैन मठ संस्थानों को वसीद कहा जाता है। क्या कहा था? वसदी, सॉरी वसदी आप लोग ध्यान रखिएगा। ठीक है, वसदी आप लोग ध्यान रखिएगा। ऑप्शन नंबर डी आपके प्रश्न का सही जवाब होगा। अगला प्रश्न है 80 नंबर, 1857 का सिपाही विद्रोह तब हुआ था जब भारत के गवर्नर जनरल थे, कौन थे? तो लॉर्ड कैनिंग थे। ऑप्शन नंबर डी आपके प्रश्न का क्या हो जाएगा, सही जवाब हो जाएगा। इस बात को आप लोग ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है 81 नंबर, मैथ का प्रश्न है, एक स्कूल में कुल बच्चों का 4/5 भाग लड़के हैं, यदि उस स्कूल में लड़कियों की संख्या 200 है तो लड़कों की संख्या ज्ञात कीजिए। देखिए स्कूल में कुल बच्चों का 4/5 भाग क्या है, यानी कि ध्यान रखिएगा यानी कि लड़के हैं, तो लड़कियों की संख्या आपसे पूछ लिया गया है। देखिए इस प्रश्न को जब सॉल्व कीजिए, अगर टोटल लड़के को हम मान लेते हैं यानी कि 5, तो ध्यान रखिएगा टोटल बच्चों को अगर 5 मान लिया जाता है तो इसमें बॉय कितने हो जाएंगे, 4 हो जाएंगे, और गर्ल कितनी हो जाएंगी, 1 हो जाएंगी, यानी कि 4:1 हो जाएगा आपका अनुपात। जिसमें से देख लीजिए लड़कियों की संख्या कितना दिया है, 200 दिया गया है, तो 1 ना होकर के 200 कितना गुना है, 200 गुना है, और 4 से गुणा कीजिएगा यानी कि 200 में 4 से गुणा कीजिएगा तो लड़कों का संख्या कितना आ जाएगा, 800 आ जाएगा। ऑप्शन नंबर ए 81 नंबर प्रश्न का क्या हो जाएगा, सही जवाब हो जाएगा। ठीक है, 82 नंबर प्रश्न है, वीरों का कैसा हो वसंत कविता के रचयिता कौन है, बताइए कौन कविता के रचयिता है। तो ध्यान रखिएगा सुभद्रा कुमारी चौहान का नाम आप लोग ध्यान रखिएगा। ऑप्शन नंबर बी आपके प्रश्न का सही जवाब होगा। 83 नंबर प्रश्न है, किस ब्रिटिश गवर्नर ने बंगाल में दोहरी शासन प्रणाली को समाप्त किया, किसने समाप्त किया? तो ध्यान रखिएगा बंगाल में दोहरी शासन प्रणाली को समाप्त करने वाला ब्रिटिश गवर्नर वारेन हेस्टिंग था। ठीक है, ध्यान रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न है, देखिए आंसर बता देते हैं, ऑप्शन बी होगा। चलिए अगला प्रश्न है, देखिए यहाँ पर यानी कि 84 नंबर, धातु में संक्षारण के कारण होता है, कारण क्या होता है? तो देखिए 84 के लिए सही जवाब क्या हो जाएगा, तो ध्यान रखिएगा हवा में ऑक्सीकरण, हवा में ऑक्सीकरण, ऑप्शन नंबर 80 आपके प्रश्न का सही जवाब होगा। ठीक है, ध्यान रखिएगा 84 के लिए सही जवाब आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। 85 नंबर प्रश्न है, ध्यान दीजिएगा, प्रश्न पढ़िए, निम्नलिखित में से कौन एक इनपुट डिवाइस है, इनपुट डिवाइस कौन है? तो ध्यान रखिएगा इनपुट डिवाइस स्कैनर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी आपके प्रश्न का सही जवाब होगा। 86 नंबर प्रश्न है, अब मैथ का प्रश्न है, काफ़ी इजी प्रश्न है, आप सभी लोग सॉल्व कर सकते हैं, सॉल्व कीजिएगा, ऑप्शन सी आएगा आपके प्रश्न का सही जवाब। ठीक है, 87 नंबर प्रश्न है, गुरु घासीदास राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है, बताइए कहाँ पर स्थित है? तो देखिए यह जो उद्यान स्थित है, ध्यान रखिएगा आप सभी लोग ऑप्शन नंबर ए को ध्यान रखिएगा, छत्तीसगढ़ में स्थित है। ठीक है, देखिए त्वरण ज्ञात करने का सही सूत्र आपसे पूछा गया है, त्वरण का फॉर्मूला पूछ दिया गया है, ध्यान रखिएगा ए बराबर v minus you बट्टा क्या होता है, टी होता है। ठीक है, ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर ए आपके प्रश्न का सही जवाब होगा। 89 नंबर प्रश्न मैथ का है, सॉल्व कीजिएगा, इस प्रश्न का सही जवाब निकल करके सामने 84 लीटर आएगा। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखिए 90 नंबर, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद अस्पृश्यता की अवधारणा को समाप्त करता है और किसी भी रूप में इसके अभ्यास को प्रतिबंधित करता है? अस्पृश्यता का अंत ध्यान रखिएगा अनुच्छेद 17 में किया गया है। ऑप्शन नंबर बी 90 नंबर प्रश्न का सही जवाब होगा। ठीक है, अगला प्रश्न है 91 नंबर, BCG के टीके का इस्तेमाल सामान्यतः के लिए किया जाता है, मतलब किसके लिए किया जाता है? तो ध्यान रखिएगा तपेदिक के लिए किया जाता है। ठीक है, चलिए 92 नंबर प्रश्न है, देखिए लोकसभा और राज्यसभा के संयुक्त सत्र की अध्यक्षता कौन करता है? लोकसभा का स्पीकर करता है। ऑप्शन नंबर ए आपके प्रश्न का सही जवाब होगा। ठीक है, ध्यान रखिएगा। 93 नंबर प्रश्न है, देखिए यहाँ पर निम्न में से किस फसल के लिए काली मिट्टी सर्वाधिक उपयोगी है? ऑप्शन देख लीजिए आप, तो ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर 1 कपास हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न है 94 नंबर, गणगौर मुख्य रूप से भारत के निम्नलिखित में से किस राज्य में मनाया जाता है? बताइए किसमें मनाया जाता है? ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर डी राजस्थान में मनाया जाता है, ठीक है। चलिए 95 नंबर प्रश्न है, palace where birds are kept, बताइए क्या होगा इस प्रश्न का सही जवाब। ध्यान रखिएगा 95 नंबर प्रश्न के लिए सही जवाब क्या हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर यानी कि ध्यान रखिएगा आप सभी लोग डी होगा आपके प्रश्न का सही जवाब, एवरी हो जाएगा, ठीक है, एवरी आप लोग ध्यान रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न है 96 नंबर, टाँका एक मिश्र धातु है। टाँका किसका मिश्र धातु है आपसे पूछा गया है। देखिए टीन और शीशे का मिश्र धातु होता है टाँका, यानी कि सोल्डर जैसे कहा जाता है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। 97 नंबर प्रश्न है, कीट में क्या क्या होता है? कीट में क्या क्या होता है आपसे पूछा गया है। ध्यान रखिएगा कीट में जो हो जाएगा 3 जोड़ी टांगे होता है। क्या होता है? 3 जोड़ी टांग। ऑप्शन नंबर ए आपके प्रश्न का क्या होगा, सही जवाब होगा, इस बात को आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न क्या है 98 नंबर, आयरन की सर्वाधिक मात्रा किसमें पाई जाती है? आयरन की सर्वाधिक मात्रा किसमें पाई जाती है? देखिए आयरन की सर्वाधिक मात्रा पूछा जाए तो पालक आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है, पालक आप लोग ध्यान रखिएगा, यानी कि पालक में से भी ज़्यादा आंवला में पाई जाती है। पालक से भी ज़्यादा किसमें पाई जाती है? आंवला में पाई जाती है, इस बात को आप लोग ध्यान रखिएगा। आयरन की कमी से रक्त लपता या एनीमिया रोग होता है, इस बात को आप लोग ध्यान रखिएगा। ऑप्शन नंबर ए होगा 98 नंबर प्रश्न के लिए सही जवाब, ध्यान रखिएगा, ठीक है। 99 नंबर प्रश्न है, देखिए यहाँ पर डायनेमो परिवर्तित करता है। डायनेमो परिवर्तित करता है, ऐसा प्रश्न आपके एग्जाम में पूछा जाता है, ध्यान रखिएगा। यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है। ऑप्शन नंबर सी आपके प्रश्न का सही जवाब होगा। 100 नंबर प्रश्न है, 40 डिग्री सेल्सियस का मान फेरन स्केल में कितना होगा? फेरन स्केल में कितना होगा आपसे पूछा गया है, ध्यान दीजिएगा फेरन स्केल में कितना हो जाएगा, तो 100 के लिए सही जवाब ऑप्शन नंबर ए 104 फ़ारेनहाइट आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो चलिए आज के इस सेशन के माध्यम से कंप्लीट अति महत्वपूर्ण Bihar Police के लिए 100 मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्नों को सॉल्व किए हैं। आप सभी लोग कमेंट करके बताइए आप कितना स्कोर 100 प्रश्न में कर पाए हैं। सेशन अच्छा लगा हो सेशन को लाइक कर दीजिए। चैनल पर नए हैं अगर आप चाहते हैं free of cost important question का प्रैक्टिस सेट को सॉल्व करना तो चैनल को सब्सक्राइब करके बगल वाले घंटी को जरूर दबा दीजिए, ताकि कोई भी वीडियो Bihar Police से संबंधित इस चैनल पर अपलोड किया जाए तो यूट्यूब के द्वारा वीडियो का नोटिफिकेशन आपके फ़ोन पे प्राप्त हो जाए। और देखिए आप लोग शेयर वीडियो को नहीं करते हैं, अगर आपके पास कोई भी स्टडी ग्रुप हो, चाहे व्हाट्सअप का ग्रुप हो, चाहे टेलीग्राम का ग्रुप हो, उसमें इस वीडियो के लिंक को जरूर शेयर कर दीजिए, ताकि आपके साथ आपके साथी भी इस वीडियो को देख करके प्रॉफिट यानी कि लाभ उठा सके, ठीक है। तो आइए फिर मिलते हैं अगले सेशन के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय।